तो दोस्तो मेरा नाम है संजीविर और आप बेखने हैं डिश्टर संजीव दोस्तो आज के शुड़ी में आपको बताने वाला हूं दूनिया के सबसे पेमस और स्मार्ट फोन में सबसे यादा यूज़ किया जाना है उपरेटिंग सिस्टम तो चलिए दोस्तो आज के वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो क्या आप लोगों पता है कि Android का नाम Android कैसे पढ़ा तो जो इनके फाउंडर है एंडी रूबीन जब यह एपल में काम करते थे तो इनकी जो सारे कलीक्स थे उनको हमेशा Android के नाम से बुलाते थे क्योंकि एंडी रूबीन को रोबोट में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट था तो जब एंडी रूबीन ने इस उपरेटिंग सिस्टम को बनाया था उनको कुछ टाइम कोई नाम नहीं समय आ रहा था डिश्टर कैमरा में इंप्लीमेंट होने के बाद इसको मोबाई फोन के लिए बनाया गया जो कि आगे चतकर बहुत ही फेमस हुआ दोस्तों मैं इसलिए इसको फेमस बोल ला हूं क्योंकि आज की अगर करेंट डेटा के हिसाब से देखा जाए तो ग्लोबल स्मार्ट फोन म बाद के हैं बाद के जो 15 परसेंट जो अपर्टिंग सिस्टम यूज हो रहा है वह आयोस के हैं तो फैक नमर थी तो फैक नमर थे बहुत इंटरस्टिंग है जो साथ आप लोगों नहीं पता होगा तो फैक नमर थी यह है कि Android के जितने भी वर्जन आते हैं वह सारे अल्पा और जितने भी ओर्डर आते हैं वह सारे अल्पाबेटिक ओरर में आते हैं और जितने भी Android कе वर्जन आते हैं वह किसीना किसी स्वीट के नाम से होते हैं तो दोस्तों कि आप लोगों को पता है कि सबसे पहले android smartphone का नाम क्या था तो दोस्तों सबसे पहले android smartphone का नाम था STC dream जो कि 2008 में STC company दोरा launch किया गया था तो गैस fact नमर 5 पी है आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को लगता हुआ कि android गूगल ने बनाया बट गैस ऐसा नहीं है android को एंडर रूबी ने अपने तीन दोस्तों के साथ मिर्के 2003 में बनाया था बट android को potential को देखते हुए गूगल ने इसे 2005 में 15 मिजियन डॉलर में acquire कर लिया तब से android गूगल का प्रोड़क कहा जाने लगा तो वाइस जहीत आज के इस वीडियो में उमीद करता हूँ का आपको वीडियो बहुत अच्छी लगे होगी अगर वीडियो अच्छी लगे उतनी चनल सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए थैंक्स फर वाचिंग हैव अनाज दे थैंक्यू